हेलो एवरीवन, मैं अरविंद genuine classes में आपका स्वागत करता हूं। Rajasthan PTET 2022-23 सेशन को लेकर कुछ इन्फॉर्मेशन सामने आ रही है। साथ ही जो है आपका जो बीएसटीसी और प्री डीएलएड यहाँ पर जो एग्जामिनेशन है उसको लेकर भी कुछ अपडेट है, जिस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। पीटीटी के कितने फॉर्म भरे गए हैं और इसी के साथ जो इसकी एग्जाम कब तक होगी, आपकी तैयारी कैसे चल रही है, इन सभी टॉपिक्स पर हम चर्चा करेंगे। तो पैसेंस बनाकर वीडियो को एंड तक देखते रहें। जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप सभी को पता है 1 मार्च से लेकर 15 अप्रैल तक पीटीटी 2022-23 सेशन के फॉर्म भरे गए थे और फॉर्म भरे हुए लगभग 3 वीक हो चुके हैं। 3 वीक हो चुके हैं और यहाँ पर इस बार जो आपका पीटीटी कंडक्ट हो रहा है वो जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय के द्वारा, जोधपुर विश्वविद्यालय के द्वारा कंडक्ट कराया जा रहा है। इससे पहले 3 साल लगातार जो है डूंगर कॉलेज बीकानेर के द्वारा इस एग्जाम को कंडक्ट कराया गया था। इस बार जो है पीटीटी 2022-23 सेशन जेएनयू विश्वविद्यालय यहाँ पर कंडक्ट करा रहा है। तो यहाँ पर कोर्स की अगर हम बात करें, 2 वर्षीय बीएड कोर्स, 4 वर्षीय बीएससी बीएड और बीए बीएड कोर्स के लिए आपके पीटीटी फॉर्म भरे गए थे, जो 1 मार्च से लेकर 15 अप्रैल तक आपके फॉर्म भरे गए थे। तो इस बार कितने फॉर्म गए हैं पिछले साल की तुलना में, ये हम देखते हैं। तो इस बार आपके जो फॉर्म गए हैं 5,44,000। जी हाँ, पिछली बार लगभग आपके 6.5 लाख फॉर्म थे और इस बार आपके थोड़े कम फॉर्म, लगभग 75,000 कम फॉर्म है और 5,44,000 फॉर्म गए हैं। तो पिछले साल की तुलना में इस बार पीटीटी के लिए थोड़े कम फॉर्म गए हैं। कोई भी कारण हो सकता है, कोई जनरल कंपटीशन हो सकते हैं और भी कई कारण हो सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन अच्छी बात है, अच्छी खबर है, अगर ज़्यादा सीट हैं और यहाँ पर स्टूडेंट की संख्या कम है तो कंपटीशन कम देखने को मिलेगा, ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि 75,000 विद्यार्थी बहुत ज़्यादा होते हैं और यहाँ पर डिफरेंस देखने को मिला है। क्योंकि पिछली बार क्या हुआ था, पेपर भी काफ़ी अच्छा था और स्टूडेंट भी बहुत ज़्यादा थे और सीट कम हो गई थी। मतलब यहाँ पर साइंस के लिए तो जिनके 400 प्लस मार्क्स थे जनरल में, उनको भी कॉलेज नहीं मिली थी, तो पिछली बार बहुत ज़्यादा कट ऑफ गई। लेकिन इस बार 75,000 यहाँ पर फॉर्म कम गए हैं, तो हो सकता है कि यहाँ पर थोड़ी बहुत कट ऑफ में यहाँ पर जो है डिफरेंस देखने को मिले, ठीक है ना। साथ ही मैं आपको बताना चाहूंगा, काफी सारे बच्चे कमेंट कर रहे हैं, अभी तक काफियों को नहीं पता है कि इसकी एग्जाम कब होगी, पीटीटी 2022 की जो एग्जाम है कब होगी। तो मैं आपको बता देता हूं, 3 जुलाई को आपकी एग्जाम होगी। 4 वर्षीय बीएससी बीएड, बीए बीएड के लिए भी और 2 वर्षीय बीएड के लिए भी आपकी जो एग्जाम है 3 जुलाई को आयोजित करवाई जाएगी, ठीक है ना। तो ये तो रही बात आपके पीटीटी की। साथ ही आप जो है सबको पता है कि 12वीं के एग्जाम हो चुके हैं, रिजल्ट का सब इंतजार कर रहे हैं। तो अब जो ये बचा हुआ समय है आपके जो 12वीं के एग्जाम के बाद 3 जुलाई तक का जो समय है उसके बीच आप प्रिपरेशन कर रहे होंगे पीटीटी की, क्योंकि जो 4 वर्षीय बीएससी बीएड, बीए बीएड के जो स्टूडेंट होते हैं, जो 12वीं पास विद्यार्थी होते हैं, 12वीं एग्जाम देने के बाद जो विद्यार्थी इस फॉर्म को लगाते हैं तो उनको आइडिया नहीं होता है क्या सिलेबस है, क्या क्या पढ़ना है, सारी सब्जेक्ट नहीं होती है उनके लिए, जीके भी नया होता है, इसके अलावा रीजनिंग भी नहीं होती है और शिक्षण अभिरुचि भी नहीं होती है और बाकी के जो सब्जेक्ट है हिंदी इंग्लिश, वो तो खैर उन्होंने थोड़ा बहुत पढ़ा होता है पहले, क्योंकि व्याकरण टॉपिक आपसे पूछे जाते हैं। तो अब आप जो है अपनी प्रिपरेशन में लग जाएं। जो भी जैसे हम भी ऑनलाइन वीडियोस डालते हैं रोजाना, इसके अलावा अनअकैडमी पर मेरी क्लास होती है तो आप वहाँ पर भी मुझसे पढ़ सकते हैं। रेगुलर मेरी साइंस की और स्टैटिक की क्लास होती है, सामान्य ज्ञान की क्लास होती है, तो वहाँ से भी आप आके प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके अलावा यूट्यूब पर भी रोजाना लगभग एक एक वीडियो जा रहा है जिसमें 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन राजस्थान जीके से जुड़े हुए मैं करवा रहा हूँ। तो कंप्लीट जीके मैं कवर कर रहा हूँ, जिसमें आपका सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान और इसके अलावा राजस्थान जीके भी आपकी कवर हो रही है। और जल्दी हम करंट अफेयर्स भी जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम पढ़ाना स्टार्ट कर देंगे। तो जीके वाला पोर्शन मैं कवर कर रहा हूं। साथ ही मैं आपको बता देता हूं कि आपने गाइड ले ली होगी, नहीं लिए तो ले लो भाई, लक्ष्य की गाइड आती है, उसमें कंप्लीट सभी आपकी चारों सब्जेक्ट आ जाएंगी। और प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दो। ये मत सोचो कि सिर्फ थोड़ा बहुत पढ़ने से नंबर आ जाएगा, अच्छा खासा पढ़ना पड़ेगा। अगर आपको लग रहा है आप डिमोटिवेट हो रहे हैं तो लास्ट सेशन को देख लो। लास्ट सेशन में जिनके काफ़ी अच्छे मार्क्स थे उनका भी नंबर नहीं आया था। इसलिए आप कोशिश करें, टारगेट बनाएं कि भाई मुझे 420, 430 या 450 नंबर चाहिए, तब जाके आपको अच्छी कॉलेज मिलेगी और जो है आपके आसपास ही कॉलेज मिल पाएगी। नहीं तो आपको कॉलेज या तो दूर मिलेगी, आपको कॉलेज मिलेगी नहीं, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा विद्यार्थी हैं। इस बार भी कम नहीं है, आप देख सकते हैं पाँच लाख चौवालीस हज़ार हैं। वहीं सीट की बात करें तो सीट ज़्यादा नहीं होती है, एक लाख के आसपास सीट होती है दोनों को मिलाकर, जिसमें चार वर्षीय है, बीएससी बीएड, बीए बीएड भी है और दो वर्षीय बीएड भी है। तो यदि आप एसएससी एग्जाम, बैंक, रेलवे जैसे जनरल कंपटीशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं और भारत के नंबर वन लर्निंग ऐप अनअकैडमी से आप जुड़ना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप कैसे जुड़ पाएंगे और रेगुलर Free Special Class और प्लस क्लास ले पाएंगे। तो सबसे पहले आपको भारत के नंबर वन लर्निंग ऐप अनअकैडमी को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद रजिस्टर करें, साइन इन करें अपने मोबाइल नंबर से। उसके बाद में कैटेगरी सेलेक्ट करें। सबसे पहले आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी होगी एसएससी नॉन टेक्निकल। सेलेक्ट करने के बाद में जो है आप Free Special Class में जाए और मेरा नाम सर्च करें अरविंद कुंडारा, आप मुझे वहां पर फॉलो कर लें। अगर आपको किसी और एजुकेटर से पढ़ना है तो उसको भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं और उनकी क्लास भी ले सकते हैं। फॉलो करने के बाद मैं आप सभी को बताना चाहता हूं, रेगुलर मेरी क्लासेज हो रही हैं, प्लस में भी क्लासेज हो रही है, फ्री में भी क्लासेज हो रही है। मेरी Free Special Class मॉर्निंग में सुबह आठ बजे होती है, उसके बाद में ग्यारह बजे होती है और उसके बाद में शाम को आठ बजे और साढ़े नौ बजे क्लास होती है, जिसमें मैं आपको जो है जनरल साइंस और स्टैटिक जीके पढ़ा रहा हूं। तो अगर आपको जनरल साइंस और स्टैटिक जीके पढ़नी है, आपको प्रैक्टिस करना है और वहां पर आना है तो आप लोग मुझसे जुड़ सकते हैं। तो आज शाम को आठ बजे शानदार लाइव क्लास होने वाली है, सभी विद्यार्थी क्लास में जुड़ जाइए। शानदार टॉपिक्स मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, तो क्लास में सभी विद्यार्थी जुड़ जाइए। क्लास का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उस पर क्लिक करना, क्लास ओपन हो जाएगी। और अपकमिंग सभी क्लासेस पाने के लिए आप मुझे फॉलो कर लीजिए, मेरी प्रोफाइल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। आप सभी लोग जुड़िए, फ्री क्लास है, कोई विद्यार्थी आ सकता है और पढ़ सकता है। अगर आप जनरल कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, वहां पर बहुत सारे फीचर्स हैं, आपको पोल दिया जाएगा, आपकी रैंक आएगी, तो सभी लोग जुड़ जाइए। ये तो बात रही आपके पीटीटी की। अब हम बात कर लेते हैं, काफी सारे बच्चे कमेंट करते हैं सर बीएसटीसी का कुछ बताओ, प्री डीएलएड का कुछ बताओ।
और बीएसटीसी के लिए सर कब तक इसके फॉर्म स्टार्ट होंगे, क्योंकि पीटीटी के फॉर्म पहले ही भरे जा चुके हैं, तो इसके फॉर्म कब तक भरे जाएंगे, अब तक कोई अपडेट नहीं है। तो अगर हम बात करें यहाँ पर प्री डीएलएड की, बीएसटीसी की बात करें तो लास्ट सेशन में दो बार भी इसके लेट फॉर्म भरे गए थे और लेट इसकी एग्जाम हुई थी अगर हम तुलना करें पीटीटी से, और इस बार भी अभी तक इसके फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए, जबकि पीटीटी के फॉर्म तीन वीक पहले ही भर चुके हैं, पंद्रह अप्रैल लास्ट डेट थी और अब तक जो है मतलब इसका जो बीएसटीसी है उसका कोई भी इंफॉर्मेशन या कोई भी अपडेट नहीं आ रही है। तो देरी से सेशन होगा, डेफिनेटली लग रहा है कि देरी से इसके फॉर्म भरे जाएंगे, देरी से इसकी एग्जाम होगी, तो सेशन तो लेट होता नजर आ रहा है, ठीक है ना। तो जो बच्चे यहाँ पर बीएसटीसी के हैं जो इंतजार कर रहे हैं कि कब तक इसके फॉर्म निकलेंगे, तो अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आती है हम आपको बता देंगे, तब तक आप तैयारी करते रहें। और ये कुछ अपडेट थी, इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपको बता दी है। इस प्रकार की और अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।